तो माय डियर स्टूडेंट, आज की यह video B A B S C B com के फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे को करिकुलर यानी कि जो अनिवार्य प्रश्न पत्र है जिसका नाम है Food Nutrition and Hygiene, और उसको हिंदी में बोलते हैं आहार पोषण एवं स्वच्छता। इसी से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव बहुविकल्पीय टाइप के क्वेश्चन और उसके उत्तर के बारे में आप सभी को मालूम है तो अच्छी बात है, नहीं मालूम तो सुन लीजिए। आप फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर में, ठीक है, ये फिर सेमेस्टर नहीं फ़र्स्ट ईयर है तब भी आप लोग सुन लीजिए। आपको जैसे कि आपका सब्जेक्ट हिंदी, इंग्लिश, सोशोलॉजी जो भी हो, तीन सब्जेक्ट तो आपके कंपलसरी वो होंगे ही होंगे, ठीक है, एक माइनर में होगा, ठीक है, और एक आपको पेपर अनिवार्य होता है जिसका नाम है Food Nutrition. ये परीक्षा ऑब्जेक्टिव होती है और बाकी सभी लिखित होंगी, तो इसकी परीक्षा आपको देनी ही देनी पड़ेगी, जो मैं आपको बता रहा हूँ Food Nutrition यानी कि आहार पोषण की, अदरवाइज आप फेल माने जाएँगे। तो इसकी परीक्षा ओ एम आर सीट पे होगी, बहुविकल्पीय प्रश्न आएँगे, तो उससे जुड़े मैंने सोचा आपको कुछ क्वेश्चन जरूर बताने चाहिए जो कि आपके लोगों के लिए इंपॉर्टेंट साबित हो। तो चलिए शुरू करते हैं सीरीज को। तो आज की इस वीडियो को जो सबसे पहला प्रश्न है कि स्वास्थ्य संपूर्ण तंदुरुस्ती की अवस्था, यानी कि जो आपका हेल्थ है संपूर्ण यानी कि पूरा का पूरा जो आपका हेल्थ है, तंदुरुस्ती मतलब एक परफेक्ट इंसान, उसकी स्टेज यानी कि अवस्था है, ना कि केवल बीमारी या कमजोरी की अनुपस्थिति है। ये वक्तव्य किसका, मतलब कि एक सेंटेंस, एक लाइन कही गई है, ठीक है, इसका बताना कि ये लाइन किसके द्वारा बताई गई है, किसके द्वारा कही गई है, ये बताना आपको। तो यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग विद्वान के और ऑर्गेनाइजेशन के नाम हैं जिनको आप लोगों को बताना है, जैसे कि अरस्तु प्रमुख विद्वान हो गए, डॉक्टर एम एल गिल भी प्रमुख विद्वान हो गए, महात्मा गांधी आप लोगों को मालूम है कि हमारे देश के राष्ट्र पिता हैं, ठीक है। और अगला जो ऑप्शन है W H O. W H O जो है ना एक ऑर्गेनाइजेशन है, आप सभी को मालूम होगा, जो हेल्थ डिपार्टमेंट को मैनेज करता है, ठीक है, ठीक है। और जितने भी आप लोग जितने भी ए, मतलब कि हॉस्पिटल्स होते हैं, इनका जो मेडिसिन्स होती हैं, जितना भी कंट्रोल है मतलब हॉस्पिटल कैटेगरी का, वो डिपार्टमेंट डब्ल्यू एच ओ का है, यही मेन संस्था है। तो डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ये जो बात है वो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ही की गई, इसलिए सही जवाब बी होगा। ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न बताएँगे जो कि आपके काम के हों, ठीक है। हमारा पूरा फोकस यही रहेगा कि आपकी हेल्प, आपको हेल्प मिले। अगला प्रश्न है कि स्कूल स्तर के छोटे बच्चों को भोजन में किसकी गहन आवश्यकता है। जो छोटे बच्चे होते हैं जो प्राइमरी सरकारी में जाते हैं, ठीक है, उनको सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत होती है, ठीक है, वही बात कह रहा क्वेश्चन। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं। अगर सबसे हालाँकि ज़रूरत तो सभी चीज़ों की है, लेकिन गहन आवश्यकता मतलब ज़्यादा आवश्यकता जिस चीज़ की वो है प्रोटीन। ए नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। क्वेश्चन के हिसाब से आंसर करना है, इस बात को ध्यान रखना। नाइट्रोजन उपस्थित होता है किस चीज़ में इन ऑप्शनों में से, तो नाइट्रोजन उपस्थित होता है इन ऑप्शनों में से प्रोटीन में, ठीक है, सबसे ज़्यादा बी नंबर सही जवाब होगा।
अगला है कि कौन सा विटामिन हमारे शरीर में एकत्र नहीं होता है? ध्यान से सुनेंगे, हमारे शरीर में इकट्ठा नहीं होता है, ठीक है, कौन सा विटामिन है? तो vitamin A B C D आपने तो पढ़ा ही होगा, ठीक है। तो विटामिन जो सी है वो हमारे शरीर में है एकत्रित, कलेक्ट नहीं होता है, इसलिए सही जवाब हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। इसी तरह आपको जब परीक्षा देने जाएंगे तो आपको प्रश्न दिखेंगे और उसका उत्तर आपको कुछ इसी प्रकार देना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तांत्रिका सूत्र में विभिन्न संवेदनाओं के आने ले जाने का महत्वपूर्ण कार्य करता है, कौन करता है? पोटेशियम करता है, कैल्शियम करता है, ओरॉन करता है, फिर प्रोटीन करता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पोटेशियम, ठीक है। कौन करता है ये काम? पोटेशियम करता है, इसलिए सही जवाब ये होगा। अगला है कि अल्फाटो अल्फा टोकोफेरोल विटामिन किसे कहते हैं? ठीक है, तो अगर आपको नहीं मालूम है तो सुन लीजिए, ध्यान से सुनेंगे। सही जवाब इसका होगा option number vitamin E. Vitamin E को अल्फा टोकोफेरोल भी बोलते हैं, ठीक है, इसीलिए इसका सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर, ध्यान रखेंगे, विटामिन ई महत्वपूर्ण प्रश्न है। ओके, अगला क्वेश्चन है कि राइबो फ्लेविन किसमें पाया जाता है? तो राइबोफ्लेविन जो है ध्यान रखेंगे वो पाया जाता है अंडे में भी पाया जाता है, मांस में भी पाया जाता है और गाय के दूध में भी पाया जाता है। तो इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऊपर उपरोक्त में से सभी में पाया जाता है, ठीक है, डी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, हम हो सकेगा जितना भी आपको महत्वपूर्ण ही प्रश्न बताने का प्रयास करेंगे डियर स्टूडेंट। और ये आपका अपना ही चैनल है success2u, जो कि विगत वर्षों से लगातार आप लोगों के पूरे सपोर्ट में है, ठीक है। इसीलिए आप लोग अच्छे खासे जुड़े हैं भाई, चार लाख होने वाली फैमिली, तो भाई कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए हम प्रोवाइड करते हैं महत्वपूर्ण, तभी तो चार लाख लोग हुए हैं, वरना दस हज़ार पाँच हज़ार तो होने में मुश्किल हो जाते हैं लोग, कहाँ जुड़ते हैं भाई। कुछ हम आपको देते हैं, अच्छा देते हैं, तभी तो आप लोग जुड़े हैं, वरना कहाँ जुड़ते हैं। एजुकेशन वो भी बीए सिर्फ पढ़ाते हैं, ठीक है, वो तो बी के चार लाख स्टूडेंट होने वाले। तो आप लोगों के लिए हम पूरी तरह समर्पित है, जितना भी हो सकेगा हम आप लोगों के लिए जी जान लगा देंगे। आप हमारे टेलीग्राम व्हाट्सएप से भी ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पर भी आपको पीडीएफ्स की हम पूरी सपोर्ट करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि, हालांकि महत्वपूर्ण प्रश्न जान लीजिए, वीडियो को देखते रहिए, आप लोगों का रिवीजन भी होता रहेगा और जानकारी भी मिलती रहेगी। अगला क्वेश्चन कि एंटी रिकेटिक विटामिन किसे कहते हैं? देखिए ये कुछ विटामिन के नाम से जो आप लोग शायद पहली बार सुन रहे होंगे, ठीक है, तो इनको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये आपके बीए के लिए तो महत्वपूर्ण है, आने वाले कंपटीशन एग्जाम के लिए, एमए के लिए, कुछ भी करेंगे तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। तो एंटी रिकेटिक विटामिन को, को और मतलब कि किसे कहते हैं, कौन से विटामिन को, तो इसको कहा जाएगा विटामिन डी, ठीक है। एंटी रिकेटिक विटामिन को विटामिन डी भी कहते हैं, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि जीरो थेलियमा, ठीक है, नामक रोग किस विटामिन की कमी से हो जाता है? तो एक रोग होता है जिसका नाम है जीरोथेलीमिया, ठीक है। तो ये जो होता है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आपका विटामिन डी की कमी से हो जाता है। और ठीक है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, सॉरी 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 कौन सा है, जीरोलेथीमिया है, ठीक है, सॉरी सॉरी जीरोलेथीमिया जो है, ठीक है, ये जो है वो आपका विटामिन ए की कमी से होता है, डी नंबर सही जवाब होगा, सॉरी।
ये विटामिन ए की कमी से होता है ये रोग। अगला प्रश्न है कि कौन सा विटामिन शरीर की टूट फूट की मरम्मत में सहायक होता है? जैसे कि आपका एक्सीडेंट हो गया, फिर फ्रैक्चर हो गया, कुछ भी आप कहीं से गिर गए, तो वो जो मैनेजमेंट है टूट फूट का कवर करना, जो कवर भाई कोई चीज़ आप चोट खा जाते हैं तो वो कुछ दिन के बाद कवर हो जाती है ना, तो उसमें कौन सा विटामिन हेल्प करता है, ठीक है। तो उसमें विटामिन का भी रूल होता है, जो एक दिन आप लोग मान लीजिए चोट खा गए तो आप दस पंद्रह बीस दिन में, महीने दो महीने में कुछ ना कुछ कवर हो जाएँगे, ठीक है। तो उसमें वहाँ पर सहायक होता है, ध्यान से सुन लीजिए, उस विटामिन का नाम है विटामिन सी। सही जवाब सी नंबर होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन तथा खनिज लवण निम्न में से किसके कारक हैं? तो जो विटामिन होते हैं वो खनिज लवण होते हैं, ये किस चीज़ के कारक हैं, ठीक है, किस चीज़ में मदद करते हैं? ऊर्जा प्रदान करने में, बल प्रदान करने में, फुर्ती प्रदान करने में, रक्षा प्रदान करने में, ठीक है, ये आपको बताना है। तो कुल मिला के ओवरऑल देखा जाए तो इसमें देखा जाए तो अगर मैंने ऐसे ही देखा जाए नज़रिए में तो सभी सही होंगे, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन की बात हुई है तो यहाँ पर खनिज और विटामिन ये जो हैं वो रक्षा प्रदान करने के कारक हैं, ठीक है, इसलिए सही जवाब सी होगा। अगर आपको इस तरह के ऑप्शन दिखेंगे तो यही वाला सिलेक्ट करेंगे, अगर यहीं पर होगा उपर्युक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी तो आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्वस्थ रहने के लिए यानी कि अच्छे इंसान रहने के लिए व्यायाम मतलब जो एक्सरसाइज होती है आवश्यक है, क्योंकि यह हमारे शरीर को क्या बनाता है। तो अगर आप स्वस्थ रहना चाह रहे हैं, एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है, योगा करेंगे, तो आपका जो शरीर है ना वो परफेक्ट रहेगा, जिसको बोलेंगे क्रियाशील व स्वस्थ रहेगा। अगर स्वस्थ रहने के लिए व्यायाम आवश्यक है, क्योंकि ये हमारे शरीर को क्या बनाता है, क्रियाशील यानी कि एक्टिव और अच्छा। अगला प्रश्न है कि अच्छे स्वास्थ्य की पहचान क्या है? तो ध्यान रखेंगे, अच्छा अगर आपका स्वास्थ्य उसकी पहचान है कि दृढ़ मांसपेशियां मतलब स्ट्रॉन्ग जो मांसपेशियां होती हैं जो हमारे बॉडी की, उनका दृढ़ रहना मतलब मजबूत रहना, ये पहचान होती है। अगला है कि शरीर को रोगों से संघर्ष करने की शक्ति को क्या कहते हैं या फिर कहा जाता है। तो शरीर को रोगों से जो मतलब रोग हो जाते हैं तो भाई उसका धीरे धीरे कवर होता है, कोई बीमारी हो जाती है तो कुछ दिन के बाद कवर होती है, तो कहीं ना कहीं उसमें किसी ना किसी चीज़ का रोल होता है, तो वो किस वजह से होता है सही, तो ध्यान से सुनेंगे, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रोग प्रतिरोधक क्षमता के कारण ही कहीं ना कहीं रोग एक दिन हो तो जाता है लेकिन वो समाप्त भी हो जाता है। रोग प्रतिरोधक चीज़ें आप लेंगे और रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है हमारे शरीर की वो काफ़ी अच्छी होती है, अचानक से कोई चीज़ इफेक्ट डाल देती है लेकिन उसको कंट्रोल जरूर कर लेता है एक दिन। अगला कि रक्त में पाई जाने वाली शर्करा क्या कहलाती है, यानी कि जो ब्लड होता है उसमें शर्करा पाई जाती है, उसको क्या कहलाती है, उसको क्या बोलेंगे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सुक्रोज बोला जाएगा, सी नंबर सही जवाब।
अगला कि निम्न में से क्या संतुलित आहार नहीं है, मतलब कि एक अच्छा भोजन नहीं है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें से क्या संतुलित आहार, मतलब सॉरी, इनमें से क्या संतुलित आहार में नहीं है, मतलब कि एक अच्छे भोजन में क्या जो है वो नहीं है, ये कह रहा है क्वेश्चन। तो वो है हार्मोन्स। हार्मोन्स कहाँ होते हैं भाई? कार्बो प्रोटीन पाई जाती है तो कार्बोहाइड्रेट या तो खनिज लवण, ठीक है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा आहार नहीं हो आता है, ठीक है, आहार के अंतर्गत नहीं आता तो हार्मोन्स नहीं आता। अगला कि एक वृद्ध व्यक्ति यानी कि बूढ़ा व्यक्ति को आहार कैसा देना चाहिए? तो अगर कोई बुढ़ापा है, ठीक है, तो उसको जो भोजन देना चाहिए, ठीक है, वो देना चाहिए सुपाच्य, यानी कि जो पच जाए, ठीक है। सी नंबर सही जवाब होगा आसानी से। अगला है कि दालों में कौन सा पोषक तत्व प्राप्त होता है इन ऑप्शन में से? तो दालों के माध्यम से आपको क्या मिलता है इन ऑप्शनों में से? तो दालों में सबसे ज़्यादा प्रोटीन इन ऑप्शनों में से जो सही जवाब होगा वो प्रोटीन पाई जाती है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि रक्त स्रावरोधी विटामिन कौन सा है, ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, विटामिन के, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि मृदुलस्थि रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो एक रोग है जिसका नाम है मृदुलस्थि, ठीक है, और ये कौन से विटामिन की शरीर में कमी होती है तो होता है, ये होता है, ध्यान रखेंगे, विटामिन डी की कमी से, सही जवाब इसका बी होगा। अगला कौन सा पोषक शरीर में वृद्धि में सहायक तत्व है? कौन सा पोषक तत्व जो है शरीर की वृद्धि में सहायक तत्व है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, वो है प्रोटीन। प्रोटीन इन ऑप्शन में से सबसे ज़्यादा ज़रूरी, हालांकि ज़रूरी तो सभी हैं, लेकिन वृद्धि की बात की जाए तो प्रोटीन। अगला है विटामिन ए का प्रमुख स्रोत क्या है? तो विटामिन ए सबसे ज़्यादा जो है वो गाजर में पाया जाता है, ध्यान रखेंगे, ये बहुत बड़ा स्रोत है, ठीक है, विटामिन ए का गाजर, ए नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि स्टार्च का उत्तम स्रोत क्या है, ठीक है, तो स्टार्च नाम आप सुनते होंगे, सोचेंगे क्या है, क्या टार्च जलाने वाली तो नहीं। तो स्टार्च जो है एक रासायनिक कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, जो कि अलग-अलग खाने वाली चीज़ों में यानी कि खाद्य पदार्थों में पाई जाती है। जैसे कि सुन लीजिए, स्टार्च आपको गेहूं में सबसे ज़्यादा मिलेगा, ठीक है, गेहूं में स्टार्च पाया जाता है जो कि एक रासायनिक कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला है क्वेश्चन कि मछली का तेल, दूध तथा डेयरी उत्पाद उत्तम स्रोत किस चीज़ का है? तो इन सब चीज़ों में जो विटामिन पी पाई जाती है वो विटामिन ए पाई जाती है, सी नंबर सही जवाब। अगला है कि एक सामान्य व्यक्ति में कितना कैल्शियम होता है, ठीक है, तो एक सामान्य व्यक्ति में बात की जाए तो कैल्शियम की जो मात्रा होती है वो होती है 1200 ग्राम, ठीक है, सी नंबर सही जवाब। अगला है कि विटामिन डी की कमी से ए, कौन सी बीमारी होती है? तो विटामिन डी की कमी से जो बीमारी होती है वो है रिकेटस, ध्यान रखेंगे, सही जवाब डी होगा। अगला प्रश्न है कि बांझपन बीमारी किसकी कमी से होती है? जो बांझपन लोग कहते हैं ना, बांझपन हो गया, तो जो बीमारी है ध्यान रखेंगे वो अगर आपके अंदर विटामिन सी की कमी है तो इसकी वजह से हो जाता है, ठीक है। इन ऑप्शनों में से सही यही होगा फिलहाल, ठीक है, डी नंबर सही जवाब। रतौंधी किस कमी से होता है? तो जो रतौंधी है ये विटामिन ए की कमी से होती है, सही जवाब सी होगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह पोषक जो, ध्यान सुनेंगे, वह पोषक जो प्रोटीन के साथ मिलकर हीमोग्लोबिन बनाता है वो कौन सा है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आयरन। अगला है कि वह विटामिन जो कई कोशिकाओं को आपस में बांध कर रखता है वो कौन सा विटामिन है, ठीक है। तो उस विटामिन को बोलते हैं विटामिन बी, बी नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। अगला कि प्रोटीन किसको बनाने में सहायक होता है? तो प्रोटीन जो है ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, वो मांसपेशियां ऊतक को बनाने में सहायक है, ए नंबर सही जवाब। अगला है कि विटामिन डी पाया जाता है किस चीज़ में? तो विटामिन जो डी है ध्यान रखेंगे वो पाया जाता है सब, ठीक है, इन ऑप्शनों में से दूध में, ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर दूध, विटामिन डी पाया जाता है किसमें, बताइए कमेंट सेक्शन में, फिर से बता दीजिए आप लोग अगर आपको मालूम है तो। सी दूध। अगला है कि सूर्य की रोशनी किस विटामिन का स्रोत होती है? जो सूर्य की किरणें निकलती हैं तो आपको वहाँ से कौन सी विटामिन मिलती है? तो वहाँ से आपको विटामिन डी मिलती है, सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर। अगला प्रश्न है कि हालांकि जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से बात हो रही है, जैसे कि इसमें ये ऑप्शन देंगे तो इसमें कौन सही होगा, तो हमने ये सिलेक्ट किया। अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि सूर्य की रोशनी किस विटामिन का स्रोत होती है, तो विटामिन डी की होती है। तो क्वेश्चन भी देखिए और उनमें दिए गए ऑप्शन भी देखिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी होती है, ठीक है, किसमें? हाथ में होती है, मस्तिष्क में, मांस में या फिर हड्डी में? तो ये जो बीमारी है वो हड्डी में ज़्यादा होती है, डी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मातृ थायराइड, ठीक है, हार्मोन किस संश्लेषण के लिए महत्वपूर्ण है जो परिवर्तन स्वरूप भ्रूण के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के विकास के लिए आवश्यक होता है, ठीक है। तो हालांकि महत्वपूर्ण नहीं है लेकिन जो आवश्यक है, ठीक है, वो है आयोडीन, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कौन सा एक बल विकास को प्रभावित करने वाला कारक है? तो जब बल, बल मतलब कि आप बॉडी जिसको बोल सकते हैं आप लोग, बल स्ट्रोंग, ठीक है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा आयु यानी कि उम्र, ठीक है, उम्र का कारक प्रभावित करने वाला कारक नहीं है, ठीक है, आयु जो उम्र है, बाकी सब जो है इसी के अंतर्गत आएंगे, सिर्फ जो है आयु यानी कि उम्र नहीं आएगी। अगला कि गेहूं, अंडे की जर्दी व दूध किस विटामिन के अच्छे स्रोत हैं, मतलब कि इन सब चीज़ों में कौन सा विटामिन पाया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पर दो मतलब कि उल्टा भी क्वेश्चन बन सकते हैं कि विटामिन डी जो है आ, वो किस में पाया जाता है, तो वहाँ पर आप लोग सिलेक्ट कर दीजिएगा। क्वेश्चन ऐसे है कि गेहूं, अंडे, जर्दी, दूध किस इसमें सब में कौन सा विटामिन पाया जाता है, ठीक है, तो आपको बताना रहेगा। तो ऐसे क्वेश्चन उल्टा भी हो सकता है। तो फिलहाल इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इन सब की सभी चीज़ों की बात करें तो सही जवाब इसका बी होगा, विटामिन ई। अगला है कि पालक, सोयाबीन तथा सुअर का यकृत किस विटामिन के अच्छे स्रोत हैं, ठीक है, तो ये जो है वो विटामिन के के अच्छे स्रोत हैं, विटामिन के के, ए नंबर सही जवाब। अगला कि विटामिन के की कमी से क्या होता है, तो ध्यान से सुन लीजिए, विटामिन के की कमी है तो आपको रक्त जमने में समय लगना, ठीक है, रक्त जमने में समय लगता है, ठीक है, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि नाइट्रोजन केवल एक पोषक में पाया जाता है, वो कौन सा है, ठीक है, तो पोषक तत्व कौन सा आपको बताना है, नाइट्रोजन जो केवल एक पोषक में पाया जाता है, ठीक है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रोटीन, ठीक है। अगला कि मोनोसेकेराइड्स है, मोनोसेकेराइड्स क्या है, ठीक है, तो मोनोसेकेराइड्स जो है वो है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, जो खाने वाली चीज़ों में पाया जाता है, सी नंबर सही जवाब। अगला है कि मनुष्य शरीर के लिए फ्यूल फूड कौन सा है, ठीक है, यानी कि जैसे कि इंजन में आपको बिना तेल डाले या फिर बाइक में बिना तेल डाले, कार में बिना तेल डाले वो नहीं चलती, उसी तरह अगर आपको भोजन ना मिले कौन सा, तो आप नहीं रह सकते ना, या फिर मान लीजिए कि समस्या होगी आपको, ठीक है, तो मानव शरीर के लिए जो फ्यूल फूड फूड का नाम दिया गया है वो आपको बताना है। तो मानव शरीर के लिए जो फ्यूल फूड का नाम दिया गया है वो है वसा तथा कार्बोहाइड्रेट, बी नंबर सही जवाब। अगला क्वेश्चन कि कार्बोहाइड्रेट का उत्तम स्रोत क्या है, ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट जो गेहूं में खूब मात्रा में पाया जाता है, इसलिए सही जवाब ए होगा। अगला कि वसा का उत्तम स्रोत क्या है, तो वसा जो है ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, मक्खन, मक्खन खा रहे हैं तो वसा आपको पर्याप्त मिलेगी, ठीक है। अगला कि प्रोटीन का उत्तम स्रोत क्या है, तो प्रोटीन आपको सोयाबीन में मिलेगी इन ऑप्शनों में से सबसे ज़्यादा, ठीक है, सी नंबर सही जवाब होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, ध्यान रखेंगे, सब कॉमन और हमारे नज़रिए से रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि यह एक हानिकारक चिकित्सा रोग है जिसमें व्यक्ति के जल का उपभोग अधिक हो जाता है, ठीक है, वो कौन सा है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर जल मादकता। एक हानिकारक चिकित्सा रोग है जिसमें व्यक्ति के जल का उपभोग अधिक हो जाता है, वो है जल मादकता, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कि कौन सा विभिन्न अणुओं से बना एक प्रतिऑक्सीकारक है जो कोशिका क्षति को रोकता है, वो कौन सा विटामिन है, ठीक है, तो विटामिन बी है। एक मिनट, कौन सा विभिन्न जो अणु से बना एक प्रतिऑक्सीकारक है जो कोशिका क्षति को रोकता है, वो कौन सा विटामिन है, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है।
तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा विटामिन ई हो जाएगा, ठीक है, डी नंबर सही जवाब। अगला है कि निम्न में या फिर निम्न को प्रायः शरीर का मूक पोषक तत्व कहा जाता है। तो मूक पोषक तत्व जो कहा जाता है वो किस चीज़ को कहा जाता है? तो मूक पोषक तत्व जो है वो जल को कहा जाता है। सही जवाब बी होगा। अगला है कि उम्र बढ़ने पर सबसे प्राकृतिक वसा, ठीक है, में विकसित होने वाली अप्रिय गंध एवं स्वाद को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, विकृत गंधता, ठीक है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि आंतों में शर्करा के अवशोषण में भी देरी करता है कौन? तो आंतों से शर्करा के अवशोषण में जो देरी, अवशोषण में भी देरी करता है वो कौन सा है? तो आंतों से शर्करा के अवशोषण में जो देरी करता है उसका नाम बताना है, तो उसका नाम है फाइबर। ये क्या है? लेट कर देता है, ठीक है, देरी होती इसी की वजह से। फाइबर का अच्छा स्रोत क्या है? अगर आपको फाइबर शरीर में रिक्वायरमेंट है तो फाइबर आपको चाहिए तो आप फलियां वाली चीज़ें ठीक खाइए, ठीक है, फलियां। अगला प्रश्न है कि किसी द्रव या विलयन की मात्रा को प्रति इकाई आयतन में विलय कणों मोल जिसको बोलते हैं, विलय कणों या फिर मोल की कुल संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है, वो क्या है? ठीक है, तो वो है पारसणी प्रभाव। हालांकि क्वेश्चन कभी आया नहीं तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अल्प सोडियम, अल्प सोडियमरक्तता से कम सामान्य है तो सोडियम की उच्च मात्रा की उपस्थिति के कारण क्या होता है? तो जो ये अल्प सोडियमरक्तता है से कम सामान्य है तो सोडियम की उच्च जो मात्रा है इसकी जो उपस्थिति है वो किस कारण से होती है? ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन हमारे हिसाब से कभी आया नहीं, लेकिन सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अति सोडियम रक्तता, ठीक है, सी नंबर सही जवाब। हालांकि कभी आया नहीं तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। क्वेश्चन कुछ इसमें से थे तो मैंने सोचा रख लेते हैं, क्या पता ही जाए, बहुत कमाने को उम्मीद है। अगला है कि माइक्रोसाइटिक एनीमिया तथा ऊतक कॉपर के निम्न स्तर का कारण बनता है। तो माइक्रोसाइटिक एनीमिया और ऊतक जो है वो इन ऑप्शनों में से निम्न स्तर का कारण कौन बनता है? ठीक है, तो वो है, ध्यान रखेंगे, मोलिब्डे, मोलिब्डेनम विषाक्तता, ठीक है, डी नंबर सही जवाब होगा। तो आज की इस वीडियो में करीब करीब पचास से साठ क्वेश्चन मैंने आपको बताए और उसका आंसर बताया। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे क्वेश्चन यही छप जाएंगे, लेकिन इस वीडियो से आपको दस बारह क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेंगे, ठीक है, हमारे एक्सपीरियंस के हिसाब से जो मैंने एनालिसिस किया है। बाकी और भी हम आपको सीरीज कवर कराएंगे जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। हम प्रयास यही करेंगे कि कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपको हर वीडियो जो मैं बत, आपको जो आपके लिए बनाता हूँ उसमें से कुछ क्वेश्चन ज़रूर आपकी परीक्षा में फंसे। लास्ट में मॉडल पेपर भी सॉल्व कराएंगे, बहुत अच्छे तरीके से आपकी तैयारी करा देंगे, ठीक है। बाकी जो हो सकता था हम करते रहेंगे और आपका अपना ही चैनल है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।